साउत आफ्रिका की कप्तान डी नेलगर के DRS विवाद पर भालतिय कप्तान विराट कोहली के रियाक्शन ने पूरे क्रुके जगत में हल्चल मचा दी है पूर भालतिय बल्लेबास गौतम गंभी विराट की इस हरकत से खासा नाराज ज़र आ रहे हैं उनका कहना है कि विराट ने बहुत गलत किया एक अप्तान को ये सब शोभा नहीं देता उन्हें तो यहां तक कह दिया कि अगर विराट ऐसे ही बिहेव करते रहे तो कोई भी उभरता हुआ खिलाडी उन्हें अपना रोल मॉडल नहीं बनाएगा दरसल हुआ ये कि भारती ओफ स्पिनर रविचंद्र नश्विन की गेंद पर एलगर लवी जबलू आउट दिये गए गेंद एलगर की घुटने के नीचे लगी थी लेकिन डिसीजन रिव्यू सिस्टम यानि की DRS ने दिखाया की गेंद स्टम्स के उपर से निकल जाती और एलगर को नौट आउट दे दिया गया जिसके बाद कोली बुरी तरह किसी आ गए डिसीजन से फ्रस्ट्रेट कोली स्टम माई के पास गए और मैच के ब्राडकास्टर सूपर स्पोर्ट पर बॉल ट्राकिंग में गडबड करने का इलजाम लगा दिया जिससे गंभीर बिलकुल प्रभावित नहीं हुए स्टार स्पोर्ट्स पर बात करते हुए गंभीर ने कोली के इस रियाक्शन पर कहा कोली ने जो किया वो वास्ता में बहुत बुरा था जिस तरह उन्होंने स्टम माई के पास जाकर रियाक्ट किया वो बचकानी हरकत थी आप एक अंतोराश्ट्रिक अप्तान से एक भालती अप्तान से ऐसी उमीद नहीं करते हैं इसके बाद गंभीर ने इसी मैच में मैंक अगरवाल और कोली के खिलाफ हुई अपील और उस पर आई DRS के कॉन्ट्रोवर्शल पैसले का भी जिक्र किया गंभीर ने सवाल उठाया कि विराट ने उस समय ऐसा रियाक्ट क्यों नहीं किया जब उनके खिलाफ हुई एक अपील पर उन्हें नौट आउट दिया गया जबकि रीपले देखकर ऐसा ही लग रहा था कि गेंद विराट के बल्ले को छू कर गई है गंभीर ने मयंक के डिसीजन पर भी यही सवाल उठाया गंभीर ने कहा टेकनोलजी जो करती है वो आपके हाथ में नहीं है फिर तो आपको उस समय भी ऐसे ही रियाक्ट करना चाहिए था जब लेक साइट पर जाती हुई गेंद पर आपके खिलाफ विकेट कीपर के हाथों कैच आउट की अपील हुई थी लेकिन डीन एलगर ने इस तरह रियाक्ट नहीं किया साथ ही मयंक अगरवार की अपील पर भी ऐसा ही हुआ पहली नजर में तो मयंक भी आउट ही लग रहे थे लेकिन एलगर ने उस समय भी ऐसी कोई प्रतिकिरिया नहीं दी आप चाहे जो भी कहें कि विराट अपने पूरे दिल से खेलते हैं लेकिन इस मामले पर उन्होंने बहुत बड़ा चड़ा कर रियाक्ट किया आप इस तरह किसी के रोल मॉडल नहीं बन सकते कोई भी उबहता हूँ अक्रिकेटर इस तरह की प्रतिकिरिया नहीं देखना चाहेगा खासकर भातिय कप्तान से बता दे कि विराट कोहली के अलावा भातिय गेंदबाज, रवी अश्विन और बल्लेबास केल राहुल ने भी कुछ इसी तरह से रियाक्ट किया था अश्विन ने भी स्टंप माइक पर जाकर सूपर स्पोर्ट को निशाना मनाया जबकि राहुल ने स्टंप माइक पर कहा था कि 11 लोगों के खिलाफ पूरा देश खेल रहा है इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है प्रवीन ने, मैं हूँ गरिमा लेकिन वीडियो खतम करने से पहले आपको एक आपके काम की बात बता देते हैं भारत का सबसे बड़ा गेमिंग प्लाटपॉम विन्जो यहाँ पर 100 से ज़ादा गेम्स हैं, वो भी 12 भाशाओं में इसके साथ ही यहाँ आपको हलके फुलके से लेके मालधार वाले सारे गेम्स मिलते हैं और सबसे खास बात यह है कि यहाँ आपको अपनी टीम बनाने का जंजट नहीं पालना पड़ता क्योंकि यहाँ पर फेंटेसी वॉल नाम का फॉर्मेट है, जिसमें एक्सपर्ट की टीम को आप अपनी टीम बना सकते हैं इसके साथ ही वर्ल्ड बॉर्ल नाम का फॉर्मेट भी है, जहाँ एक गेम में दो सी चार्टी में भिड़ती हैं जो टीम जीतती हैं उसको मिलते हैं कूपन्स, इन कूपन्स का इस्तमाल आप Amazon Flipkart Big Basket Hot Star पर कर सकते हैं तो इस वीडियो में बस इतना ही, स्पोर्ट से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहें दील ललन टॉप और अगर अभी तक आपने हमारे नए चानल ललन टॉप स्पोर्ट को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करके जाईएगा, शुक्रिया